दोस्तों नमस्कार, मैं संजय बग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। विवादों में रहने वाले फिरोजपुर झिरका के कांग्रेस विधायक मामन खां। जब मामन खां का नाम आता है तो फिर कई लंबी बड़ी फेरहिस्त सामने आती है, उस पर नजर जाती है मामन खां, विधायक मामन खां जो दूसरी बार विधायक निर्वाचित हुए लगातार, और नजर जाती है उन सब बातों पर जो उन पर आरोप लगते रहे। मैं आपको बता रहा था कि विवादों के घेरे में रहने वाले या विवादों के अंदर जुड़े रहने वाले मामन खां पर एक और विवाद जुड़ गया है। विवाद जुड़ा है उन पर मेवात के ही उन्हीं के विधानसभा क्षेत्र के एक गांव के निवासी, गांव का नाम है पाडला शाहपुरी, और पाडला शाहपुरी के सलीम ने वहां की जो फिरोजपुर झिरका की पुलिस चौकी है वहां पर शिकायत दी है और शिकायत में कहा है कि मामन खान ने उनको धमकी दी। विधायक मामन खान पर आरोप लगाया कि उन्होंने धमकी दी और धमकी में ये कहा कि तुम्हें जिंदा गाड़ दूंगा और नूह में, मेवात में रहने नहीं दूंगा। बहुत बड़ी बात है। अगर विधायक पर इस प्रकार का आरोप लगता है, वो विधायक जिन पर कानून का पालन करना, कानून का बनवाना और कानून के दायरे में रहना जिनकी ड्यूटी मानी जाती है, अगर उन पर इस प्रकार के आरोप लगते हैं तो फिर उंगली तो उठेंगी। हालांकि विधायक साहब कह रहे हैं, मामन खान साहब कह रहे हैं, एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं उनकी बात पढ़ रहा था, मामन खान उसके अंदर कह रहे हैं कि मैंने कोई धमकी नहीं दी। मामन खान कह रहे हैं कि शिकायत देने वाला जो व्यक्ति है यानी कि सलीम, वो ब्लैकमेलर है। कह रहे हैं कि वह उनके खिलाफ बेवजह भड़काऊ पोस्ट सोशल मीडिया पर डालता रहता है। आरोपी ने एक्सटॉर्शन मनी ली थी। एक्सटॉर्शन मनी का मतलब हुआ कि धमकी दे करके पैसा लेना, एक्सटॉर्शन करना, प्रताड़ित करना, यानी कि एक्सटॉर्शन मनी ली थी। और ये पैसा किससे लिया था, एक्सटॉर्शन कैसा था, ये तो क्लियर नहीं हो रहा। विधायक साहब कह रहे हैं कि एक्सटॉर्शन मनी ली थी आरोपी ने और सामान्य बात हुई थी, यानी कि उन्होंने ये तो मान लिया कि आमना सामना हुआ था, ये तो उन्होंने मान लिया कि आमना सामना हुआ था, लेकिन साथ साथ ये भी कह दिया कि जो आरोपी है वो एक्सटॉर्शन करता है, यानी कि धमकी देता है, प्रताड़ित करता है किसी को, और साथ में ये कहा कि मेरे खिलाफ यानी कि मामन खां के खिलाफ में सोशल मीडिया पर अनर्गल पोस्ट जारी करता है। दोस्तों, सोशल मीडिया के बारे में मैंने आपसे कई बार बात शेयर की है, कई बार जिक्र किया है। सोशल मीडिया एक ऐसा हथियार है जिस पर कोई भी व्यक्ति अपने बात कह सकता है, रख सकता है। एक ऐसा मंच है सोशल मीडिया जिस पर आपके साथ जो भी कुछ चल रहा है आप उसे बता सकते हैं। लेकिन सोशल मीडिया का जितना उपयोग है उससे कहीं ज़्यादा दुरुपयोग है। मैं पहले भी कई बार अपने वीडियोस में आपसे बात कहता रहा हूं। अब अगर बात आ जाती है मामन खां की, और मामन खां पर लगे आरोप की, और आरोप के बाद में उनका एक और विवाद में जुड़ जाना। वहां की जो चौकी के प्रभारी हैं मुनीपाल, वो कह रहे हैं कि सलीम खान ने शिकायत दी है, शिकायत पर जांच की जा रही है, तफ्तीश की जा रही है, तफ्तीश के बाद में जो सामने आएगा उसके आधार पर कार्रवाई की जाएगी। ये पुलिसिंग है। ये पुलिसिंग की यानी कि जब पुलिस की कार्यशैली होती है उसका एक पार्ट है कि यदि कोई व्यक्ति शिकायत देता है तो शिकायत की इन्वेस्टिगेशन होना, तफ्तीश होना, उसके अंदर फिर तस्दीक किया जाना और फिर उस पर एक्शन होना। अगर शिकायत में सच्चाई होती है तो एफआईआर होती है और सच्चाई नहीं होती तो फिर शिकायत को दफ्तर दाखिल किया जाता है। ये पुलिस की कार्यशैली का एक पार्ट है। मैं आपसे बात कर रहा था मामन खां की, और मैंने आपको अपने वीडियो में शुरू में कहा था कि जब मामन खां का नाम आ जाता है तो फिर बात चल पड़ती है विवादों की, मामन खां से जुड़े विवाद, चाहे वो नूह वाला जो मसला था, जो ब्रिज यात्रा निकली थी, ब्रिजमंडल यात्रा के दौरान जो विवाद हुआ था उसके पीछे जो आरोपी बनाए गए उसके अंदर मामन खां एक प्रमुख आरोपी थे। उस मामले में वो गिरफ्तार भी हुए और जेल में भी रहे। आजकल वो उस मामले में जमानत पर हैं। मामन खां पर आरोप लगे कि नूह के अंदर हिंसा भड़काने के पीछे मामन खां के बयान काफी हद तक जिम्मेदार थे। मैं आपको बताता चलूं दोस्तों कि एक पुरानी कहावत है कि जुबान से निकली हुई जो बात होती है वो कभी खाली नहीं जाती, और कहा जाता है कि हथियार का जख्म भर जाता है लेकिन जुबान से दिया गया जख्म भरता नहीं। और ये बानगी भर है इन बातों की, चाहे वो अगर नूह हिंसा की बात करते हैं तो उसके अंदर जो भी लोग दोषी थे, जिन जिनके सोशल मीडिया पर बयान वायरल हुए, जिन सब पर एफआईआर हुई, जिनमें से कुछ जमानत पर हैं तो कुछ जेल में भी हैं। जेल में हालांकि और मामलों दूसरे मामलों में भी हो सकते हैं, लेकिन पुलिस की कार्रवाई हुई। बात मामन खां की हो रही थी। नूह का विवाद को अगर जोड़ करके चलें और मामन खां से जुड़े विवाद को जोड़ें तो आपको ध्यान होगा जब नूह वाला जो मामला हुआ था उससे पहले विधानसभा की एक कार्रवाई आपको ध्यान होगी जिसके अंदर एक वीडियो वायरल हुआ था मामन खां का। पिछले विधानसभा की बात थी, अभी जो 2019 से 2024 वाला जो विधानसभा का जो पे टर्नओवर था उसकी बात थी, जिसके अंदर मामन खां विधानसभा के अंदर विवादास्पद टिप्पणी कर रहे थे। वो कह रहे थे कि अगर मेवात में आए तो ऐसा कुछ था, प्याज सी फोड़ देंगे, ऐसी कोई बात थी। और वो टिप्पणी जो उनकी थी, जो विधानसभा में उनकी जो बात थी, वो सोशल मीडिया पर इतना चली कि बाद में वो एक बड़ा प्रमुख कारण बनी नूह के अंदर हुई हिंसा का। मामन खां गिरफ्तार हुए। जब विधानसभा चुनाव अब चल रहा था तो इस विधानसभा चुनाव के अंदर भी सोशल मीडिया पर मामन खां की बातें काफी फिर से वायरल हुई। कहा गया कि कांग्रेस की सरकार आई आ रही है, मेवात में वो रहेगा जो हमारे हिसाब से चलेगा, कुछ इस प्रकार की बातें थी, वो भी काफी वायरल हुई।
और मैं आपको बताता चलूं दोस्तों कि मेयो मुस्लिम समाज के प्रमुख बुद्धिजीवी व्यक्ति हैं, उनसे मेरी पिछले दिनों बात हो रही थी टेलीफोनिक, और वो काफ़ी हताश और निराश थे। वो कह रहे थे कि मामन खां की टिप्पणियों की वजह से मेयो मुस्लिम समाज को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। और मैंने आपसे कहा भी दोस्तों कि जबान से निकाली गई जो बात होती है, जो हम शब्द कहते हैं, जो बात हम करते हैं, वो दूर तक जाती है और उससे कई बार ऐसे हालात बन जाते हैं कि जो फिर संभाले नहीं संभलते। अब मामन खां के साथ में एक नया विवाद जुड़ गया है और वो विवाद कुछ ऐसा है कि पहले तो उनके साथ जो भी बातें चली वो दूसरे समाज के लिए हुआ करती थी, लेकिन अब उन पर जो आरोप लगाया है, जो शिकायत करता है सलीम, और सलीम का कहना है कि मामन खां ने मुझे रास्ते में रोक करके गांव का नाम दिया है, वहां रोक करके धमकी दी और कहा कि तुझे जिंदा गाड़ दूंगा और तुझे विवाद छुड़वा दूंगा। हालांकि विधायक मामन खां भी कह रहे हैं कि इस विवाद को लेकर के उनको कह रहे हैं कि जो आरोपी है वो ब्लैकमेलर है, वो आ, उनके खिलाफ फर्जी और गलत पोस्ट वायरल करता है। इसके साथ साथ कहते हैं कि एक्सटॉर्शन मनी ली हुई है उसने। अब मामले की जांच होगी, पुलिस जांच करेगी और जांच के बाद में सामने आएगा कि क्या इसके अंदर सच है। लेकिन दोस्तों एक बात जरूर है कि जब पब्लिक डोमेन के अंदर लोग जो होते हैं, जनप्रतिनिधि होते हैं, चाहे वो पंचायत से लेकर के, गांव की पंचायत से लेकर के और देश की पंचायत तक के प्रतिनिधि हों, उसके सदस्य हों, उनके आचरण पर, उनके व्यवहार पर, उनके बात कहने सुनने पर, सब पर लोगों की नज़र होती है। वो जिस प्रकार की बात करते हैं उसका जनता के बीच में एक संदेश जाता है। और मामन खान ने जिस प्रकार का अब उन पर ये नया जो आरोप लगा है, अगर आपको किसी से कोई शिकायत भी हो सकती है, आप कहते हैं कि कोई व्यक्ति एक्सटॉर्शन मनी ले रहा था, आप कह रहे हैं कोई व्यक्ति उनके खिलाफ, आपके खिलाफ सोशल मीडिया पर पोस्ट डाल रहा था, तो फिर कानूनी कार्रवाई करने का अधिकार तो सबके पास है, किसी से छीना नहीं गया। और हमारा संविधान सबको इजाज़त देता है कि संविधान के रह, दायरे में रहकर, कानून के दायरे में रहकर काम किया जाए। कानून अपने हाथ में ले काम करने की इजाज़त तो हमारा संविधान देता नहीं। अगर विधायक साहब को शिकायत थी अपने जो आरोपी है फिलहाल सलीम, जिसको पीड़ित भी कहा जा सकता है, जो शिकायत करता है, अगर विधायक साहब को सलीम से कोई शिकायत थी तो फिर उनके पास रास्ता था कि वो पुलिस के पास जाते और संविधान के तहत, कानून के तहत रास्ता अख्तियार करते। लेकिन दबंगई वाली बात आ जाती है और विधायक साहब ने वहां दबंगई दिखाते हुए बजाय कोई शिकायत करने के सीधे खुद सिंघम के रूप में एक्शन ले लिया, उनको धमकी दे दी। अब मामला पुलिस के पास है। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या विधायक की ये कार्यशैली ठीक थी? क्या विधायक को अगर लगता था कि उनके खिलाफ कोई बात थी तो क्या उनको फिर उसके लिए पुलिस के पास नहीं जाना चाहिए था? और आपको क्या लगता है कि क्या विवादों और मामन खां का ये चोली दामन का साथ है जो लगातार जारी रह जाता है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।